नमस्कार, मैं हूं आकांक्षा मिश्रा और आप देख रहे हैं समाचार इंडिया का बॉलीवुड बुलेटिन। इंडस्ट्री और साथ ही देश के लिए बड़ा प्राउड का मोमेंट होता है जब किसी बॉलीवुड सेलिब्रिटी को इंटरनेशनल फिल्म मेकर के साथ काम करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। जहां प्रियंका चोपड़ा, दीपिका पादुकोण, अमिताभ बच्चन और इरफान खान जैसे एक्टर्स हॉलीवुड में अपने काम से अपनी अलग पहचान बना चुके हैं, वहीं डिम्पल कपाड़िया भी इस लिस्ट में शामिल होने वाली हैं। डिम्पल कपाड़िया क्रिस्टोफर नोलन की अपकमिंग फिल्म में काम करने जा रही हैं, जिसका टाइटल होगा द टेनेट, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होगी। क्रिस्टोफर नोलन एक मोस्ट अक्लेम्ड फिल्म मेकर हैं जो इंसेप्शन, इंटरस्टेलर, डेनकर्क जैसी फिल्म के लिए जाने जाते हैं। टेनेट में Dimple, Robert Pattinson, John David Washington साथ ही और भी कई को स्टार्स के साथ दिखे। राहुल बोस ने कुछ दिनों पहले चंडीगढ़ में 5 स्टार होटल जे डब्ल्यू मैरियट के पुअर सर्विसेज पे एक वीडियो बनाया था, जिसमें वो बता रहे थे कि उन्हें दो केले ऑर्डर करने के लिए उनसे 442 रुपीज चार्ज किए गए। इसके बाद वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। कुछ लोगों ने राहुल बोस की तो कुछ लोगों ने होटल को ट्रोल किया, लेकिन ये बात यहीं खत्म नहीं हुई। वीडियो के वायरल होने के बाद जे डब्ल्यू मैरियट पर टैक्स फ्री आइटम पर टैक्स लगाने, ओवरचार्ज करने और होटल के लिए भेजे गए नोटिस का SATISFACTORY EXPLANATION ना देने पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया। सिर्फ इतना ही नहीं, वीडियो के वायरल होने के बाद हैशटैग राहुल बोस मूवमेंट के नाम से कई कंपनीज ने केलों का कंपैरिजन देते हुए अपना एडवर्टीजमेंट दिया। इस मुहिम में Nature's Basket, Reliance Smart, Pizza Hut, Policy Bazaar, Western Railway और अमेजॉन जैसी बड़ी कंपनियां भी शामिल थी। फरहान अख्तर इन दिनों अपनी अपकमिंग स्पोर्ट्स ड्रामा तूफान में अपने रोल के लिए काफी मेहनत कर रहे हैं। इस फिल्म में परेश रावल फरहान अख्तर के कोच के रोल में नजर आएंगे। इससे पहले फरहान भाग मिल्खा भाग में नजर आए थे, जो कि एक एथलीट मिल्खा सिंह की बायोपिक थी, और अब फरहान तूफान में एक बॉक्सर के रोल में नजर आएंगे। इसी के साथ इन फ्यूचर फरहान प्रियंका चोपड़ा के साथ द स्काई इज पिंक में भी दिखेंगे। आलिया भट्ट जल्द ही famous Punjabi song Lamborghini fame Durbeen के साथ एक म्यूजिक वीडियो में नजर आने वाली है। वीडियो की शूटिंग मुंबई में हो चुकी है और इसका टाइटल प्राडा होगा। सोर्सेस के मुताबिक ये वीडियो 5 अगस्त को रिलीज हो जाएगा। इसी के साथ आलिया जल्दी मल्टी स्टारर प्रोडक्शन तख्त में नजर आएंगी, जिसमें आलिया के साथ रणवीर सिंह, विकी कौशल, करीना कपूर खान, जाह्नवी कपूर, भूमि पांडेकर और अनिल कपूर भी होंगे। सिद्धार्थ और परिणीति की जबरिया जोड़ी के बाद अब राजकुमार राव और Mouni Roy starrer made in China की रिलीज भी पोस्टपोन कर दी गई है। भूषण कुमार और Dinesh Vijan production made in China को पहले 30 अगस्त को रिलीज किया जा रहा था, लेकिन कुछ रीजंस के चलते फिल्म की रिलीज डेट को पोस्टपोन कर दिया गया है। साथ ही राजकुमार ने एक इंटरव्यू के जरिए बताया था कि फिल्म की नेक्स्ट रिलीज डेट जल्द ही फाइनल करके बता दी जाएगी। फिल्म में राजकुमार और मोनी के साथ अमायरा दस्तूर और परेश रावल भी नजर आएंगे। इस बॉलीवुड की बुलेटिन में इतना ही। आगे भी बने रहिए हमारे साथ समाचार इंडिया पर, खबर से लेकर असर तक।